Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे मेडेवल हिस्ट्री का पार्ट सिक्स। इससे पहले फाइव वीडियोस बनाए जा चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए और उन सभी वीडियोस को आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में गुलाम वंश, जो कि दिल्ली सल्तनत का पहला वंश है, उसके गयासुद्दीन बलबन शासक के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज की वीडियो में हम लोग बलबन के बारे में देख रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले वीडियो में, यानी कि वीडियो नंबर फाइव में, हम लोगों ने गुलाम वंश में रजिया सुल्तान के बारे में डिस्कशन किया था, लेकिन रजिया सुल्तान के बाद और बलबन के शासक बनने से पहले कुछ प्रमुख जो स्थितियाँ आई थीं इस सल्तनत में, तो उनको हम लोग देख रहे हैं रजिया के बाद व बलबन के पहले की स्थिति। इसके बाद ही हम बलबन के बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट दिया गया है, रजिया बनाम तुर्क सरदारों के संघर्ष में रजिया की हार हुई। जैसा कि आप जानते हैं कि रजिया अल्तुनिया के साथ कैथल के युद्ध में हार गई थी और वहाँ पर उसकी मृत्यु भी हो गई थी। तो रजिया की हार हुई। तो इसके बाद रजिया के बाद रजिया का भाई 1240 से 42 के बीच तुर्क सरदारों के नियंत्रण में बहराम शाह को शासक बनाया गया। ठीक है, तो जो बहराम शाह है उसको शासक बनाया गया, जो कि रजिया का भाई था। अब देखिए बलबन के संदर्भ में अगर हम बात करेंगे तो बलबन भी एक तरह का दास था जो बाद में सेना में सरदार बन गया था और रजिया के काल में ये अमीर शिकार के पद पर था। यानी कि रजिया के काल में बलबन एक तरह से शिकार विभाग का प्रमुख था और बहराम शाह के काल में, यानी कि ये जो 40 से 42 वर्ष का जो कार्यकाल रहा था, इस काल में जो बलबन था वो अश्वशाला का प्रमुख था, यानी कि घोड़ों के विभाग का प्रमुख था। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, बहराम शाह ने तुर्क सरदारों के आधिपत्य को कम करने के लिए नायब मामलिकात का गठन किया, जो कि राज्य के संरक्षक के समान था। ये पॉइंट बहुत ही एग्जाम में आता है कि नायब ए मामलिकात, ठीक है, नायब ए मामलिकात जो पद था इसका गठन किसने किया था, तो ये किया था बहराम शाह ने। ठीक है, और नायब ए मामलिकात का जो गठन किया गया था वो इसलिए का किया गया था क्योंकि इस पद के बनने के बाद जो तुर्क सरदार थे, जो चालीसा का गठन किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा, उनका जो प्रभाव था उसको कम करने के लिए ये बनाया गया था, राइट। और ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो नायब ए मामलिकात पद था इस पर नियुक्त होने वाला पहला अधिकारी कौन था, तो वो थे इख्तियारुद्दीन ऐतगीन। ठीक है, इख्तियारुद्दीन ऐतगीन पहले ऐसे व्यक्ति थे जो कि नायब ए मामलिकात पद पर नियुक्त हुए थे। जैसा कि हम जानते हैं कि बलबन के शासक बनने से पहले जितनी भी स्थिति है वो आपको स्पष्ट मैं कर देना चाहता हूं। तो आगे देखिए, बहराम शाह के बाद अलाउद्दीन मसूद शाह सन बारह सौ बयालीस से छियालीस तक शासक रहा, यानी कि चार वर्षों तक अलाउद्दीन मसूद शाह भी शासक बना। मैं आपको बताना चाहूँगा कि रजिया के बाद बहराम शाह, बहराम शाह के बाद अलाउद्दीन मसूद शाह, जैसा भी हिस्ट्री में क्रम दिया गया है वो पूरा आपके सामने स्पष्ट किया जाएगा। इसी के बाद ही हम बलबन के बारे में सोचेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, इसके बाद यानी कि जो पिछला शासक था उसके बाद नासरुद्दीन महमूद शासक बना, जो कि 1246 से पैंसठ तक शासक रहा, यानी कि इसने काफ़ी वर्ष तक जो गुलाम वंश है उसमें शासन किया है नासरुद्दीन महमूद ने। और इसी के काल में बलबन ने अपनी जो शक्ति थी, अपना जो प्रभाव था वो गुलाम वंश में बढ़ाना शुरू कर दिया था नासरुद्दीन महमूद के बारे में, ठीक है, इसी के काल में। तो आगे यहाँ पर देखिए पॉइंट दिया गया है, नासरुद्दीन महमूद ने बलबन को उसकी योग्यता के कारण उलूग खां की उपाधि दी थी, क्योंकि जो बलबन था वो नासिरुद्दीन महमूद की जो सेना थी उसमें एक तरह से प्रमुख सेना के पद पर था और उसकी सेना में जो योग्यता थी, उसकी जो एबिलिटी थी, उसके दम पर नासरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की थी। इसके बाद क्या होता है कि सबसे महत्वपूर्ण बात ये होती है कि बलबन ने भी अपनी लड़की की शादी सुल्तान नासरुद्दीन महमूद से कर दी थी। तो इस तरह से हम देखते हैं कि बलबन ने अपनी कूटनीति और अपनी बुद्धि के अनुसार सेना में एक विशिष्ट पद भी हासिल किया और सुल्तान के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए अपनी लड़की की शादी सुल्तान से कर दी। इस तरह से हम देखते हैं कि बलबन अब जो राज दरबार था उसमें उसकी प्रमुख भूमिका हो गई थी और इसी अवसर का लाभ उठाने के बाद अंत में बलबन ने बलबन ने बारह से बारह सौ छियासी के बीच शासन किया है। तो बलबन ने ही नासरुद्दीन महमूद यानी कि जिसकी पुत्री की शादी अपने वर के साथ की थी, सुल्तान के साथ की थी, तो उसी सुल्तान की हत्या कर दी और स्वयं सुल्तान बन बैठा। यानी कि बलबन ने ही सुल्तान नासरुद्दीन महमूद की हत्या कर दी और इसके बाद वो स्वयं शासक बन बैठा। तो अब यहाँ से हम लोग बलबन के बारे में स्पेशली कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और I hope आपको इस तरह की वीडियोस पसंद आ रही है, क्योंकि हम इस इस तरह की जो वीडियो सीरीज़ है इसमें हम अच्छी तरह से कोई भी पॉइंट को मिस किए बिना आपकी कोर्स की सीरीज चला रहे हैं, जिससे कि आपकी कोई भी एग्जाम में आपका कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम बलबन के बारे में। बलबन का मूल नाम बहाउद्दीन था, जो कि इलवरी जाति का तुर्क था, ठीक है। तो इस पॉइंट को देखने के बाद पता चलता है कि इलवरी जाति का ये दूसरा शासक था जो कि गुलाम वंश में शासक बना है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है, पिछले जितने भी वीडियो बने हैं उनमें मैंने डिस्कस किया है कि इलवरी जाति का ऐसा कौन सा पहला शासक था जो कि गुलाम वंश में शासन उसने किया है, वो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला पॉइंट दिया गया है, बलबन दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने राजत्व के सिद्धांत की विस्तार पूर्वक चर्चा की है, जिसमें वह स्वयं को ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि राजत्व का सिद्धांत किसने दिया है, तो वो दिए बलबन ने दिया है। और इसमें मतलब क्या है, इसका मतलब यही है कि वो सुल्तान को, यानी कि जो भी राजा होते हैं वो ईश्वर के एक तरह के प्रतिनिधि होते हैं और पृथ्वी पर वो ईश्वर के एजेंट के रूप में काम करते हैं, ठीक है। तो यही इसका सिद्धांत था, राइट। अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं। बलबन के अनुसार सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का नूर या प्रकाश है, इसी कारण बलबन को जिल्ले इलाही भी कहा जाता है, ठीक है। जिल्ले इलाही का मतलब एक तरह से ईश्वर का ही रूप है, प्रकाश है, जिल्ले इलाही बलबन को कहा जाता है, एग्जाम में ये पूछा गया है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है, बलबन ने अपने राज दरबार को बड़े कठोर कानून के साथ चलाया। उसने दरबार में सिजदा, सिजदा का मतलब होता है घुटने पर बैठकर सुल्तान के आगे सिर झुकाना, तथा पाबोस, पाबोस का मतलब होता है सुल्तान के चरणों को चूमना आदि प्रथाएँ आरंभ की थीं। इन प्रथाओं को शुरू करने का उसका यही उद्देश्य था कि पूरे राज दरबार में, पूरे साम्राज्य में सुल्तान की जो वैल्यू है वो बढ़े, ठीक है। तो सिजदा और पाबोस इन दो प्रथाओं को शुरू करने के बाद दरबार में जो सुल्तान की वैल्यू थी वो बहुत बढ़ गई, क्योंकि इससे जो सुल्तान होता था उसकी जो रिस्पेक्ट थी उसको बढ़ाने का प्रयास इसमें किया गया है। तो एग्जाम में पूछा जाता है सिजदा और पाबोस प्रथाएँ किसने शुरू की, तो आप आंसर दे सकते हैं बलबन। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, बलबन ने दरबार को ईरानी परंपरा के अनुसार सजाया तथा दरबार में बहुत गंभीर रहता था और बहुत ही कठोर न्याय करता था। यानी कि इस पॉइंट से पता चलता है कि उसने राज दरबार में काफ़ी डिसिप्लिन रखा हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, बलबन ने लौह व रक्त की नीति अपनाई तथा उसने राज्य में गुप्तचर भी फैलाई थी। एग्जाम में पूछा जाता है लौह व रक्त की नीति किसने अपनाई, तो ये अपनाई थी बलबन ने। इसका मतलब ये होता है कि वो अपराधी के साथ कड़ा से कड़ा व्यवहार करता था और न्याय में भी वो कड़ा से कड़ा दंड देता था, ठीक है। तो इस तरह की नीति को लौह व रक्त की नीति बोलते हैं, ठीक है। बलबन ने इल्तुतमिश द्वारा गठित चालीसा का दमन कर दिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपसे एग्जाम में देखिए दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि चालीसा का गठन किसने किया, यानी कि 40 तुर्क सरदारों का जो गठन किया था वो किया था इल्तुतमिश ने, लेकिन इसका दमन यानी कि उसको नष्ट कर दिया, खत्म कर दिया, वो किया था बलबन ने, ठीक है। पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे, चालीसा को किसने हटाया, बलबन ने। इसका कारण यही था कि जो 40 तुर्क सरदार हुआ करते थे वो राज्य में, राज्य के कार्यकाल में, ठीक है, और सुल्तान के काज में बहुत ही दखलंदाजी करते थे, बहुत ही हस्तक्षेप करते थे, जिसकी वजह से शासन करने में बहुत ही प्रॉब्लम होती थी। इसकी वजह से उन्होंने चालीसा, चालीसा को ख़त्म कर दिया, राइट। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर आपके सामने है, बलबन ने सैन्य ताकत के बल पर दिल्ली के मंगोलों के आक्रमण से भी बचाए रखा, यानी कि मंगोलों का आक्रमण दिल्ली पर नहीं हो सका क्योंकि उसने अपनी सेना को काफ़ी अच्छी तरह से सुसज्जित किया हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, बलबन ने ईरानी त्यौहार नौरोज की शुरुआत की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए एक ईरानी त्यौहार है नौरोज, उसकी शुरुआत किसने की, बलबन ने। एग्जाम में पूछा गया, यहाँ पर पॉइंट दिया गया है। नेक्स्ट है, बलबन ने गढ़मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा। यानी कि जो खलीफा होता है वो एक तरह से धर्म का प्रचार करने वाला, धर्म का रक्षक, ठीक है, धर्म के प्रचार प्रसार में वृद्धि करने वाला व्यक्ति हुआ करता था उस समय। तो उसने भी अपने आप को उसी के समकक्ष रखा है कि उसने भी धर्म की वृद्धि के लिए सभी कार्य किए, इसलिए उसने स्वयं को खलीफा का सहायक कहा है। ये पीसीएस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि बलबन ने कहाँ की मस्जिद की दीवारों पर और उसकी शिलालेखों में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट है, अस्सी वर्ष की अवस्था में सन बारह सौ सतासी में बलबन की मृत्यु हो गई, ठीक है। बलबन की मृत्यु कब हुई? अस्सी वर्ष की अवस्था में बारह सौ सतासी में। और बलबन के बाद कैकुबाद शासक बना, ठीक है। कौन बना? कैकुबाद, जो कि एक तरह से अयोग्य शासक था। उसने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को अपना सेनापति बनाया। ये वही जलालुद्दीन फिरोज खिलजी हैं जिन्होंने बाद में खिलजी वंश की स्थापना की। तो आप ध्यान रखेंगे कैकुबाद के जो सेनापति थे वो वो थे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर देखिए, अगला पॉइंट है, बाद में कैकुबाद को लकवा मार गया, उसके तीन वर्षीय पुत्र कैउमर्स को शासक बनाया गया, ठीक है। यानी कि कैकुबाद के बाद उसका तीन वर्षीय पुत्र यानी कि नाबालिग पुत्र कैउमर्स को शासक बनाया जाता है। लेकिन इस अवसर का लाभ जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने उठाया, जो कि उसका सेनापति था। तो सेनापति जलालुद्दीन खिलजी, जलाल, सेनापति जलालुद्दीन खिलजी ने मौका पाकर 1290 में कैउमर्स की हत्या कर दी, यानी कि उसके नाबालिग पुत्र की हत्या कर दी और स्वयं शासक बन बैठा। तो यहीं पर यहाँ पर पॉइंट दिया गया है कि कैमर्स की हत्या के बाद जलालुद्दीन खिलजी ने एक नए वंश, खिलजी वंश की स्थापना की, जिसे इतिहास में खिलजी क्रांति भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, यही पॉइंट है कि अगली वीडियो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, खिलजी वंश के बारे में, क्योंकि इस वीडियो के अंत तक हम लोगों ने गुलाम वंश का अंत कर दिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो हम लोग खिलजी वंश के शासक के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर जरूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।